तो अब हम यहाँ पर एडवांस Java सीखेंगे। यानी हम एग्जैक्टली क्या सीखने वाले हैं? Java enterprise edition. इसके पहले हम लोगों ने Java स्टैंडर्ड एडिशन सीखा था। नाउ अब हम लोग Java एंटरप्राइज एडिशन सीखने वाले हैं। तो जो Java एंटरप्राइज एडिशन है, इसमें हम लोग वेब टीयर के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर हम लोग Java में एक वेब एप्लीकेशन डेवलप करेंगे। हम वेब टीयर में काम करने वाले हैं, ठीक है, और इसमें एक वेब एप्लीकेशन हम डेवलप करेंगे। ऐसे एप्लीकेशन जिनको हम लोग को एक सिस्टम में इंस्टॉल करना पड़ता है, वो स्टैंड अलोन एप्लीकेशन है, ठीक है। यानी इंडिविजुअल मशीन्स में अगर मुझे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है तो वो स्टैंड अलोन सॉफ्टवेयर है। आपके मशीन में करेंगे तो आप यूज़ कर पाओगे, और किसी के मशीन में हम इंस्टॉल करेंगे तो वो पर्सन भी यूज़ कर पाएगा। लेकिन जिससे भी यूज़ करना है उसे अपनी मशीन में इंस्टॉल करना पड़ेगा। ऐसे सॉफ्टवेयर क्या हो गया, स्टैंड अलोन। पर अब हम लोग वेब सॉफ्टवेयर के बारे में बात करना चाहते हैं, वेब एप्लीकेशंस के बारे में। तो यहाँ हमारा डिस्कशन है वेब एप्लीकेशंस क्रिएट करना। तो जो हमारा वेब एप्लीकेशंस है उनको बनाने के लिए पहले इस पूरे वेब एनवायरनमेंट को समझना पड़ेगा कि ये एनवायरनमेंट क्या है, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले आता है क्लाइंट मशीन, ठीक है। क्लाइंट मशीन के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे। ये रहा हमारा क्लाइंट मशीन। क्लाइंट बेसिकली क्या होता है? क्लाइंट बेसिकली होता है ये क्लाइंट मशीन, इस क्लाइंट इस मशीन को ऑपरेट करने वाला यूज़र और वो सॉफ्टवेयर जिसके थ्रू आपका मशीन क्लाइंट मशीन बन गया है, ठीक है ना। तो केवल कंप्यूटर सिस्टम होना, कंप्यूटिंग डिवाइस होना सफिशिएंट नहीं है, उसमें वो सॉफ्टवेयर भी होना चाहिए जो आपकी मशीन को एक क्लाइंट मशीन में कन्वर्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये एंड यूज़र, इसका मशीन और वो सॉफ्टवेयर जिसके थ्रू हम लोग इंटरनेट नेटवर्क से कनेक्ट होंगे, ठीक, क्योंकि हम लोग वेब एप्लीकेशन बनाने के बारे में बात कर रहे हैं। वर्ल्ड वाइड वेब से हमारे क्लाइंट मशीन को कनेक्ट होना पड़ेगा और इसी इंटरनेट नेटवर्क से दूसरे एंड पर सर्वर भी कनेक्टेड है, ठीक है। तो जो हमारा सर्वर है वो भी एक तरह का कंप्यूटिंग मशीन है सर्वर, लेकिन वो सर्वर बना कैसे? वो एक नॉर्मल कंप्यूटिंग मशीन है, लेकिन वो सर्वर बना कैसे? हमने उसमें सर्वर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। यहाँ हम लोगों ने क्लाइंट सॉफ्टवेयर के बारे में बात किया।
ये क्या है? क्लाइंट सॉफ्टवेयर और ये क्या है? ये सर्वर सॉफ्टवेयर है। सर्वर सॉफ्टवेयर, ठीक है। नाउ तो हमारा कंप्यूटिंग डिवाइस में सर्वर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे तो हमारा कंप्यूटिंग डिवाइस सर्वर मशीन बन जाएगा। हमारे कंप्यूटिंग डिवाइस में अगर आपने क्लाइंट सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया तो वो एक क्लाइंट मशीन में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखना है, ये क्लाइंट और सर्वर दोनों इंटरनेट नेटवर्क से कनेक्टेड होना चाहिए, वर्ल्ड वाइड वेब से कनेक्टेड होना चाहिए, ठीक है। अब हमारा जो वेब एप्लीकेशन है वो कहाँ पर हम डिप्लॉय करेंगे? सर्वर सॉफ्टवेयर के अंदर, ठीक है। तो हम सर्वर सॉफ्टवेयर का यूज़ करके हमारे वेब एप्लीकेशन को रन करेंगे, हम ऐसा बोलते हैं। और सर्वर रखा कहाँ होता है? रिमोट लोकेशन पे। तो हमारे इंटरनेट नेटवर्क में वो रिमोटली कहीं पर भी हो सकता है, ठीक है। और जो क्लाइंट है वो दुनिया के किसी भी कोने में हो सकता है। दुनिया भर में gazillions of clients system available है, ठीक है। और बहुत सारे सर्वर्स भी अवेलेबल है। हम डिफरेंट डिफरेंट सर्वर पे जाकर डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज को एक्सेस करते हैं। तो सर्वर्स हमें क्या प्रोवाइड करने वाले हैं? सर्विसेज, ठीक है। और रिसोर्सेज, रिसोर्सेज भी एक तरह का सर्विस ही हुआ, ऐसा हम मान के चलते हैं। सर्विसेज प्रोवाइड करता है। आप रेलवे की वेबसाइट में जाके टिकट बुक कर सकते हो, हाँ, एयरलाइंस की वेबसाइट में जाके आप प्लेन का टिकट बुक कर सकते हो, इलेक्ट्रिसिटी कंपनी की वेबसाइट में जाके इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर सकते हो, फेसबुक में जाके आप सोशल नेटवर्किंग कर सकते हो, बैंक की वेबसाइट में जाके बैंकिंग कर सकते हो, और पता नहीं ऐसे कितने सारे वेब एप्लीकेशन इस दुनिया भर में फैले हुए हैं। वो अपने अपने सर्वर में डिप्लॉयड है और उनके अपने अपने कस्टमर्स दुनिया के सर हर कोने से उन वेबसाइट्स को एक्सेस करते हैं, उन वेब एप्लीकेशंस को एक्सेस करते हैं, ठीक है। तो हमारा वेब एप्लीकेशन कहाँ रखा होगा? सर्वर के अंदर, ठीक है। तो जो सर्वर साइड पर जो डिवाइस है वो बहुत ही हाई एंड मशीन होता है, या एक बहुत सारे ऐसे सर्वर मशीन्स का एक बहुत बड़ा कलेक्शन होता है, ठीक है। क्लस्टर ऑफ सर्वर्स हम बोल सकते हैं, और वो एक सिंगल सर्वर के समान बिहेव कर रहा है, ऐसा आप एक्सपीरियंस कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ ड्रॉ करते समय मैं सिंपल एक सी पी यू बना देता हूँ। सी पी यू नहीं बोलना चाहिए, कैबिनेट सर्वर मशीन, ठीक है। तो अभी यहाँ पर जो क्लाइंट है वो करता क्या है? क्लाइंट बेसिकली रिक्वेस्ट सेंड करता है कि हमें ये रिसोर्स चाहिए, हमें ये सर्विस चाहिए, और सर्वर क्या करता है, वो हम लोगों को रिस्पॉन्स सेंड करता है, रिस्पॉन्स हमें सेंड करता है, राइट। तो क्लाइंट रिक्वेस्ट भेजेगा, सर्वर रिस्पॉन्स सेंड करेगा, क्लाइंट रिक्वेस्ट भेजेगा, सर्वर रिस्पॉन्स सेंड करेगा, और ये पूरा जो साइकिल इसी तरह से चलता है। तो हमारे एप्लीकेशन को हमारे क्लाइंट मशीन में इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, वो तो सर्वर मशीन में इंस्टॉल करेंगे, उतना सफिशिएंट है।
ठीक है? तो सर्वर मशीन में इंस्टॉल करने का फ़ायदा ये होता है कि हर एक क्लाइंट को जो रिमोट लोकेशन पे है, उन्हें अपने एंड पर अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है सॉफ्टवेयर को, और वो सभी लोग उसी एप्लीकेशन को एक्सेस करेंगे। सर्वर इतना केपेबल होना चाहिए कि इतने गजलियंस ऑफ क्लाइंट्स की डिफरेंट डिफरेंट रिक्वेस्ट को कॉन्करेंटली प्रोसेस करते आना चाहिए। तो ये हार्डवेयर जो एनवायरनमेंट है, बहुत ही सॉलिड एनवायरनमेंट है, बहुत ही ह्यूज एंड कॉम्प्लेक्स एनवायरनमेंट है, जो इतने सारे गजलियंस ऑफ क्लाइंट्स की रिक्वेस्ट को हैंडल कर सकते हैं। लोड बैलेंसिंग और क्लस्टरिंग के थ्रू इन इस तरह की रिक्वायरमेंट को हम हैंडल कर सकते हैं। ऐसा अगर आप स्टडी करोगे तो आपको मालूम होगा। अब हमें यहाँ ये समझना है कि हमारे पास सर्वर सॉफ्टवेयर्स कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। तो हमारे पास तरह-तरह के सर्वर सॉफ्टवेयर्स होते हैं, तरह-तरह के सर्वर सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे कि हमने कहा वेब सर्वर, हाँ, वेब सर्वर जो हमारा वेब सर्वर है, हम्म, उसके अलावा हमारे पास होता है चैट सर्वर, चैट सर्वर जो कि चैटिंग करने में हमें हेल्प कर सकते हैं, और मेल सर्वर जो ईमेल सेंड और रिसीव करने में हमें हेल्प करते हैं, मेल सर्वर्स, ठीक है, डेटाबेस सर्वर्स, डेटाबेस सर्वर्स, ऐसे करके ऐसे बहुत सारे सर्वर्स होते हैं। टेलनेट सर्वर हो गया, एफटीपी सर्वर हो गया, ऐसे बहुत सारे सर्वर सॉफ्टवेयर्स होते हैं। हम बेसिकली किसके बारे में बात करना चाहते हैं? वेब सर्वर के बारे में बात करना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग तो वेब एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं, ठीक है। तो हमें वेब सर्वर के बारे में बात करना है। आप ध्यान से देखो कि इस वेब सर्वर से कम्युनिकेट करने के लिए हमारे क्लाइंट साइड पर कौन सा सॉफ्टवेयर हम इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास, जैसे मान लो वेब सर्वर से कम्युनिकेट करना है, तो हमारे पास वेब क्लाइंट नाम का सॉफ्टवेयर होना चाहिए। क्लाइंट साइड पे वेब क्लाइंट होना चाहिए। वेब क्लाइंट मतलब ब्राउज़र सॉफ्टवेयर। कौन कौन से ब्राउज़र के बारे में आप जानते हो? हमने कहा जी हम क्रोम के बारे में जानते हैं, मोजिला के बारे में जानते हैं, ओपेरा के बारे में जानते हैं, सफारी, ये सब ब्राउज़र्स के नाम हैं। सफारी मैक में चलता है, इंटरनेट एक्सप्लोरर, एज, तो ये नंबर ऑफ जो ब्राउज़र्स हैं, इन ब्राउज़र्स के बारे में आप जानते हैं। ये सब वेब क्लाइंट सॉफ्टवेयर है जो अगर आपकी मशीन में इंस्टॉल्ड है तो आप एज अ क्लाइंट बिहेव कर सकते हो, यानी कि आप रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हो और उस एंड पर बैठा हुआ जो वेब सर्वर है वो आपको रिस्पॉन्ड करेगा। तो वेब क्लाइंट किससे कम्युनिकेट करेगा? वेब सर्वर से कम्युनिकेट करने वाला है, ठीक है। वैसे कुछ चैट क्लाइंट सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं। चैट क्लाइंट सॉफ्टवेयर पहले इनका बहुत यूज़ था, जैसे कि एम एस एन, माइक्रोसॉफ्ट का जो चैट इन क्लाइंट सॉफ्टवेयर था, गूगल का जी टॉक, याहू मैसेंजर का वाई मैसेंजर, इस तरह से बहुत सारे चैट क्लाइंट्स होते थे। वो चैट क्लाइंट अपने चैट सर्वर से कम्युनिकेट करते थे। और उसके अलावा हमारे पास कुछ मेल क्लाइंट सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं।
मेल क्लाइंट्स में आपने सुना होगा आउटलुक एक्सप्रेस और जो मोजिला का थंडरबर्ड है, इन सब का यूज़ करके आप ऑफलाइन ईमेल्स को रीड कर सकते हो। एक बार आपने ये मेल क्लाइंट्स को इंस्टॉल कर दिया, आपके Gmail, Yahoo Messenger, Rediff mail, कहीं पर भी आपका ईमेल अकाउंट होगा, उसका POP three S M T P server configuration करना होगा आपको, आपको क्रेडेंशियल्स प्रोवाइड करने होंगे और उसके बाद आप अपने जो ईमेल अकाउंट है जो अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे है, वहाँ से मेल को आप फेच कर सकते हो, ठीक है। आपको कोई बटन भी नहीं प्रेस करना है, जैसे ही आपका डिवाइस, आपका क्लाइंट मशीन कनेक्ट होगा इंटरनेट से, वो खुद ही जाके अपने मेल सर्वर से कम्युनिकेट करके वहाँ से क्या कोई नया मेल आया है क्या, उनको फेच करके आपको लाकर दे देगा, ठीक है, डन। तो इस तरह से सॉफ्टवेयर होते हैं। हम लोग, क्योंकि हम लोग वेब एप्लीकेशन डेवलप करने वाले हैं, हमारा काम है वेब एप्लीकेशन को डेवलप करना, इसके लिए हमें वेब सर्वर की ज़रूरत होगी और वेब सर्वर से कम्युनिकेट करने के लिए क्लाइंट की मशीन में वेब क्लाइंट सॉफ्टवेयर होना चाहिए। तो हमारा most of the time internet surfing होती कैसी है, हम लोग ब्राउज़र सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं, हम ब्राउज़र के थ्रू इंटरनेट सर्फिंग करते हैं। 99.99% टाइम हमारा पूरा समय उसी में, इसी तरह के सॉफ्टवेयर में ज़्यादा स्पेंड होता है, राइट। तो इस ओवरऑल एनवायरनमेंट में हमें अब आगे एक और स्टेप समझना है, वो ये है कि ये जो वेब सर्वर्स होते हैं, ठीक है, क्या उसके हमें हमारे पास कोई एग्जांपल है? I I S server, I I S server जो है माइक्रोसॉफ्ट का सर्वर है, अपाचे सर्वर, ठीक है, अपाचे सर्वर, इसका लोग यूज़ पी एच पी वेबसाइट्स के लिए करते हैं। देन उसके बाद हमारे पास और भी सर्वर्स हैं, जैसे कि टॉम कैट सर्वर, हाँ टॉम कैट सर्वर, हाँ J Boss, J Boss, Glass Fish, Glass Fish, WebSphere, WebLogix, Sun server, ऐसे करके बहुत सारे नंबर ऑफ सर्वर्स हैं। ये जो बाद में मैंने जो नाम लिए, Tomcat, J Boss, Glassfish, WebSphere, WebLogix और सन सर्वर, ये सारे के सारे जो है ये Java सर्वर्स हैं, ठीक है। तो ये Java में डिज़ाइन प्रोग्राम्ड है और Java वेब एप्लीकेशंस और है ना, उनके लिए हम इसका यूज़ करते हैं। हम वेब सर्वर में से कौन सा सर्वर यूज़ करने वाले हैं? हम टॉमकैट सर्वर यूज़ करने वाले हैं, हम्म? ठीक है। तो इस डिस्कशन के बाद मैं नेक्स्ट वीडियो में इसी डिस्कशन को और कंटिन्यू करूंगा। इस वीडियो में इतना ही।